भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाच्छियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जहम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्श करने वाले फांसी के तक्ट पर चड़कर के भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये पर्व है उनका पुन्यस मर्ण करने का पर्व है आज हदी के दिवानों ने आज हमें आज हदी के इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है ये देश उनका रणी है ऐसे हर महा पुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहा व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वात्यों आज जो महानुभाव रास्तर रक्षा के लिए और रास्तर निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवद्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाहे हो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नउजवानों का होसला हो हमारी माता और बहनों का योगदान हो दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो अभावा के बीज भी स्वतंत्रता के प्रति उसकी निस्टा लोग तंत्र के प्रति उसकी श्रधा ये पूरे बिश्व के लिए एक प्रेरख घटना है मैं आज ऐसे सभी को आधर पुर्वग नमन करता हूँ सारे देश्वासियों इस वर्ष और पिछले कुछ वर्षों से प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए है संपत्ति खोई है राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना अव्यक्त करता हूं और मैं उने विस्वाद दिलाता हूं यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्वादियों हम जरा आज़ादी के पहले के वो दिन याद करे सैंकडो साल की गुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो, बुजुर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आधिवाची हो उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे अभीरत्य जंग लड़ते रहे इतियाद गवाँ है कि 1857 के स्वातन संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आधिवासी छेतर से जहां आजादे का जंग लड़ा जाता था साथियों गुलामी एदा इतना लंबा काल खान जुल्मी शाचक अप्रम पार यातनाए सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीवे उसके बावजुद भी उस समय की जन संख्या के हिसाप चारिब चालिस करोर देश वासी आजाजी के पुर्वत चालिस करोर देश वासीों ने वो जज़वा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल पर लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम एकी सपना था भारत की आजादी का चालिस करोर देश सवासीों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वत थे सिर्फ चालिस करोर चालिस करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैक दिया था गुलामी की जंजिरों को तोड़ दिया था अगर हमारे पुर्वज जिनका खुन हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोड है अगर चालीस करोड गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर चालीस करोड आजादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजादी लेकर के रह सकते हैं तो एक सो चालीस करोड देश की मेरे नागरीक एक सो चालीस करोड मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंद से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं, तो चुनोतियां कितनी भी क्यों न हो, अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो, सुमसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी, हर चुनोति को पार करते हुए, हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं, हम 2047 विच्षिज भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं, अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार से, अपने समरप्रश, अपने त्यार से, अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं, आजाद भारत बना सकते हैं, तो 140 करोर देशवासी उसी भाव से सम्रद्ध भारत भी बना सकते हैं, साथियों, वो एक समय था, जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबत गते हैं, और आजादी मनी, आज ये समय हैं, देश के लिए जीने की प्रतिबत गता था, अगर देश के लिए मरने की प्रतिबत गता आजादी दिला सकती हैं, तो देश के लिए जीने की प्रतिबत गता सम्रद्ध भारत भी बना सकती हैं, साध्यों, विक्सिक भारत 2047, इस दरब भाषन के शब्द नहीं है, इसके पीछे कठोर परिशम चल रहा है, देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिए जा रहे हैं, और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे, और मुझे प्रसंदता है, कि मेरे देश के करोरों नागरीकों ने विक्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं, हर देश वाशियों का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है, हर देश वाशियों का संकल्प उसमें जलतता है, युवा हो, गुजुर्ग हो, गाउं के लोग हो, शहर के लोग हो, किसान हो, कामदार हो, दलीत हो, आदिवासी हो, पहड़ों में रहने वाले लोग हो, जंगल में रहने वाले लोग हो, शहरों में रहने वाले लोग है, हर किसी ने 2047 में जब बेत आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विक्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 दिख्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्टरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाओ दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतरी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संस्ताव से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवननस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके पती चिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृतिक आपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिख में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परंपरिक भारत की परंपरिक आउसेदिया और मेलनेक हप के रुपे भारत को विक्षित करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनना चाहिए साथियों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाचियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाचियों की इतनी विशाल सोच हो देश वाचियों की इतने बड़े सपने हो बेशवाच्यों के इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वाच्यों नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और शाजियों बेशवाच्यों का ये भरोसा सिरफ कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाओं में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आज हादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिन्दी की विज़ारते हैं गाई करोर घरों में बिजली पहुँच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब बलार किर्जे स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे-छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्च्चता क्या वाथावन बन जाये स्वच्छता की चर्चा हो स्वच्छता के संदन में एक दोसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद कलता रहे मैं समझता हूँ कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मिशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बन चित थे इन वेवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं चीते थे सब्सक्राइबन मेरे जुगी जोपनी में जिन्दकी गुजारने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे हमने अनेक ऐसे प्राथवी के रहा सकताओं की पूर्ति के लिए जो प्रयास किया और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी है कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्टिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्टिक वन प्रोड़क का माहुल बना है अब वन डिस्टिक वन प्रोडक को वन डिस्टिक का वन प्रोडक एक्सपोर्ड कैसे हो उद दिशा में हर जीले सोचने लगे है रिन्यूबल एनर्जी का संक्रप लिया था जीट ट्वेंटी समू के देशों ने जितना किया है उसे जाउदा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के एक्सेत्र में आत्मा निर्भर मंडे के लिए ग्लोबल बार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति पहने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुन्टेक की सभलताओं के लेकर पुरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरोना के वो संकिट काई बिश्व में सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते से जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नौजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज एक सो चालिस करोर देश्वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वाच्स से भरा हुआ है साथ्यों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिश प्रयास हुआ है रिफॉम की पनंप्रा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर नश्कों लेकर के और जब राजनितिग नेत्रुत्व की संकल पर शक्ति हो दड़ विस्वाथ हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निश्वित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम ये न भूले कि देश उस परिस्टिस्यों सभी दसकों तक भी आज़ादी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या मेहनत करने की जरूता है अरे मामला है आज ने पेड़ी दिखेंगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओ गयो कोई बबाल उर जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसे गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है अरे छोडो अप कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन बह गया था हमें इस मान्सिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भावना था और हमने उस दिसा में प्रयाह किया कई लोग तो कहते थे अगली पीड़ी के लिए काम हम अजबी से क्यों करें हम तो आज का देखे लेकिन देश का सामान नागरी ये नहीं चाहता वो बडलाव के इंतजार में था वो बडलाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसी ने तबज्यू नहीं दी उसके आशा अकांशाओं को अपेशाओं को तबज्यू नहीं दी गई और उसके कारा वो मुसिबतों को जेलते हूँ गुजारा करता रहा वो रिफॉर्म्स का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो, बड़े क्लास हो, हमारे वन्चीत लोग हो, हमारी बढ़ती जती शहरी अबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो, संकल्प हो, आकांचाय हो उनके जीवन बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना और मैं एक देश वाद्शों को विश्वात दिनाना चाहता हूँ रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबत दता है वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबत दता है वो चार दिन की वहवाही के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोथ की ब्ल्यूप्रिंट बनी हुई है ये हमारा रिफॉर्म ये ग्रोथ ये बढ़्लाव ये सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्टिल सुसाइटी के लिए एक्सपर्ड लोगे के लिए सिरफ चर्चा कभी शें नहीं है साथियों हम ले राजनिती मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो की लिए कर रहे हैं और राजनिती का भागा गुना करके नहीं होते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फास्ट रास्तहित सुप्रेम ये मेरा भारत महान बने इसी संकल्पों को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफॉर्म की बात आती है एक लंगा परिवेश है अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइट गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटा सा उदान देना चाहता है बैंकिंग सेतर में जो रिफॉर्म हुआ अब सोचिए बैंकिंग सेतर का क्या हाल था नभी कास होता था नभी स्तार होता था नभी स्वाद बढ़ता था इतना ही नहीं चिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेतर को मजबूत बनाने रिक लिए अनेक भी रिफॉर्म्स किये और आज उतका गरण हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है नहीं तब पॉर्मल एकॉनोमी की टाकट भी बढ़ती है जब बैंक की व्योस्ता बन जाती है तब सामा ने बश्वास करके मजबूत के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा कदे की सबसे बड़ी ताकत बैंक की इंसेक्टर में होती है अगर उसको होम लोन चाहिए, उसको वेहिकल का लोन चाहिए, मेरे किसान को ट्रेक्टर के लिए लोन चाहिए, मेरे नवजवानों को स्टार्ट अप के लिए लोन चाहिए, मेरे नवजवानों को कभी पढ़ने के लिए एजुकेशन के लिए लोन चाहिए, किसी को विदेश से लाब ले रहे हैं मुझे खुची है मेरे रेडी पट्री वाले लाखो भाई बहन आज बैंक से साथ जूड़ करके अपनी नई उचाईयों को प्राप्त कर रहे हैं और विकास की दिशा में वो भागीदार बन रहे हैं हमारे MSM इस हमारे लगूप दियों के लिए तो बैंक के सबसे बड़ी सहायक होती है उसको रोज मर्रा पैसों की जरूत होती है अपने नीत्य मर्जी पर प्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संबव हुआ है साथ यों दुर्भागेद हमारे देश में आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार से माई बाप कल्चर से भुजेना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोते रहो वही कल्चर देवलाप हुआ था आज हमने गवर्नांस के इस मोडेल को बदला है सरकार खुद लाभारती हितार्थी के पाँच जाती है सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुँचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुचाती है, आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुचाती है, आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकास के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलिट करती है, प्रोटसाइट करती है, आज सरकार खुद नव जबान के स्क संगति की राह को चुनना चाहते हैं। साथियों, देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है। देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीत नीतियों को, अनेक बीत पालिसिस को निरंतर बनाया जाया है। और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है। निरंतर बढ़ता रहता है। आज जो 20-25 साल का नवजवान है। जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था। उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाब देखा है। 10 साल के फीतर फीतर उसके सपनों को आकार मिला है। धार मिली है। और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेतना जगी है। और वही देश का एक नया सामर्थ के रुपे उभरना जगी है। आज विश्व भर में भारत की साख बड़ी है। भारत के प्रती देखने का नजरिया बड़ला है। आज विश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है। रोजगार के अंगिनित नए अवसर जो जाएदा आजादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे। वाज उनके दरवाजे पर दस्थक दे रहे। संभावनाओं बढ़ती गई हैं। नए मोके बन रहे हैं। मेरे देश के जुआओं को अब धीरे धीरे चलने का इरादा नहीं है। मेरा देश का नवजवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वात नहीं करना। मेरा देश का नवजवान छलांग मारने के मूड में है। वो छलांग मार के नई शिद्वियों को प्राफ्ट करने के बूड बहुत हैं। मैं कहना चाहूंगा भारत के लिए गोल्ड ने रहा है। वेश्विक परिसित्यों के तुलना में भी देखें। ये गोल्ड ने रहा है। ये हमारा स्वनिम कालखंड है। मेरे त्यारे देश वाज़ियों ये आवसर हमें जाने नहीं देना। ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए। और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर कर चल पड़ेंगे। तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो अपेक्छा। और हमें विक्सित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे, हम सद्यों की बेडियों को तोड़ करके निकले हैं, आज तुरिजियम का ख्षेत्र हो, MSMS का ख्षेत्र हो, एजुकेशन हो, हेल्ड सेक्टर हो, ट्रांस्पर्ट सेक्टर हो, खेती और किसानी का सेक्टर हो, हर सेक्टर में एक नया आधुनिक सिस्टिम बन रहा है, हम बिश्व की बेस्ट प्रक्टिसिस को भी आगे रखते हुए, हम आमारे देश की परिश्चित्यों के अनुसार आग प्रूरत है, नयपन की जरूरत है, टेक्नलोजी को जोडने की जरूरत है, और हर सेक्टर में हमारी नई नीतियों के कारण, इन सारी ख्षेत्रों में एक नया सपोर्ट मिल रहा है, नई ताकत मिल रही है, हमारे सारे अवरोध हटे, हमारी बंदी से दूर हो, हम पूरे सामर से के साथ चल पड़ें ठील उठें सपनों को प्रा करके रहें सिद्धी को हम अपने नीकर देखें हम आत्म साथ करें उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कि इतना बड़ा वरा रहा है मैं एक दम जमीनिस्टर की बात करूँ विमेन सेल्फ हेल्फ गृुप आज दस साथ में हमारे दस करोड बहने विमेन सेल्फ हेल्फ गृप में जुड़ी हैं दस करोड नई बहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान्य परिवार की गाउं की दस करोड महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बन रही है और जब महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बनती है तब परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्सेदार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजिक परिवर्तंगी गारन्टेजे करका आती है मुझे गर्व है इस बात पर लेकिन साथ मुझे गर्व है इस बात का भी है कि हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाग जमा रहे भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाग जमा रहे हैं हमारे लिए खुजी की बात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ Women's Self-Holp Group से एक करोड मेरी सामान परिवार की माताय बेने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्वी की बात है अब हमने Self-Holp Group को 10 लाग रुपे से 20 लाग रुपे देने का निरे किया अब तंग 9 लाग करोड रुपिय बैंकों के माध्यम से हमारे इन Women's Self-Holp Group को मिले हैं और जिसके मदद से वो अपने अनेक वित कामों को बढ़ावा रहे हैं मेरे साथियों मेरे नौजवान इस तर भ्यान दे Space Sector एक future है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत पुर्ण पहलू है हम उस पर भी बल दे हैं हमने Space Sector में बहुत reform किये हैं जिन बंधनों में हमने Space Sector को बांद के रखाता हैं उसे हमने खोल दिया है और सेंक्रों स्टार्ट अप्स Space के सेक्टर में आ रहे हैं vibrant बनता जाता हमारा Space Sector भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्वपुर्ण अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज private satellite private rocket launch हो रहे हैं ये गर्वे की बात हैं आज मैं कह सकता हूं जम नीती सही होती है नियत सही होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित परणाम हम प्राप तक करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास्जियों आज देश में नए आउसर बने तब मैं कह सकता हूं दो चीज़े और हुई जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आधुनिक इंफरास्रेक्टर का दर्बाद हमने इंफरास्रेक्टर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानवी के जीवन में जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक में अभूत्पर्व इंफर सेक्टर का अभी कास हुआ है रेल हो, रोड हो, एरपोर्ट हो, पॉर्ठ हो, ग्राउंट्मेंट के रेक्टिबिटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो, जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदु रिलाकों में अस्पटाल बनाने की बात हो, आरोग्य मंदिर बनाने की बात हो मेडिकल कॉलेजों का काम हो, अविश्बान आरोग्य मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार ते जादा अमरुक सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पक्के घर बनना गरीबों को एक नए आस्रे मिलना पीन करोन ने घर बनाने के संक्रप्र के साथ आगे पढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थिस्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने यह जो कया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा लाप समाज के उन्वर गोतर हम पहुंचे हैं जो ग्रामिन सड के महां बनी है जिनकी तरफ कोई देखता नहीं था जिस इलाकों को नहीं देखता था जिन गावों को नहीं देखता था दली थो, पीडी थो, छोची थो, वंची थो, पिछले हो, आदिवासी हो, जंगल पर रहने वाले हो, दूर सुधूर पहड़ों पर रहने वाले हो, सीवावरति स्थान पर रहने वाले हो, हमने उनकी आवश्यक्ता की पूर्ती किये हैं, हमारे मच्वारे भाईब्यानों की आ आरकम में रहा है हमारी कारिश्यली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नएने आवसर मिलते हैं नएने शेत्र के कदम रखने का उसके लिए संभावनाय बन जाती है और वही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का आफसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्यमबर के परिवार है मद्यमबर के परिवार को quality of life वो स्वाभावी को इसके अपेक्षा रहती है वो देश के लिए बहुत देता है तो देश का भी दाइत्व है कि उसकी जो quality of life पर जो उसके अपेक्षा है सरकार की कठिनाईयों से मुक्ति की उसकी जो पेक्षा है उसको पूर्ण करने के लिए हम निरंतर प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्सित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मान्य के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की जवरत हो बहाँ अभाव ना हो और जहां सरकार की बेवकारण प्रभाव भी नहो इस प्रकार की वबस्ता gear हम परतिवर्दीद रहे मेरे प्यारे देश्वासियों हम जरुत छोटी छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम छोटी छोटी आवस्चताओं पर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरिव की मां को कभी आंसु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति लाग की योजना हमारी चल देए बिजली पानी येस अब सैचुरेशन के मूड पर है और जब हम सैचुरेशन की बाग करते वो सत प्रतीशत होता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको जातीवाद का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको में पान्थिकता का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन का मंतर होता है तब सच्च अर्थ में सप्ता साथ सप्ता विकास का मंतर साकार होता है लोकों के जीवन में सरकार की दखल कम हो उस दिशा में हमने हजारों कम्प्लाइंसीज के लिए सरकार सामान ने मानवी पर बोज डालती थी उन सारे कम्प्लाइंसीज को दूर किया हमने देश वाजियों के लिए देश हजार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के देश वाजियों को फत्ना न पड़े हमने छोटी-छोटी गल्दियों के कारण ऐसे कानू बने थे उनको जेल बे दर तकेल दिया जाए हमने उन छोटे-छोटे कारणों से जेल जाने के जो परंपराय थी उन सारे कानूनों को नश्ट कर दिया और उपनून को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज हानी की विरासत की विरासत के गर्वित की बात हम जो करते हैं सद्धियों से हमारे पास जो क्रिमिनल लौ थे आज हमने उसको नए क्रिमिनल लौ जिसको हमने नयाई सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन नहीं और नागरी को नयाई इस भाव को हमने प्रबल बनाया है इस अब लिविंग बनाने लिए देश को आपी मिशन में काम कर रहे हर लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनी जीजों का आवान करता हूँ मैं जन प्रतिनी ती वो किसी भी दल के क्यों नहों किसी भी राज्य के क्यों नहों सबसे आगर करता हूँ कि हमने एक mission mode में ease of living के लिए कदम उठाने चाहिए मैं हमारे युवाओं को professionals को सब को मैं कहना चाहता हूँ आप अपने स्थान स्थान पर जहां पर आपको छोटी छोटी दिक्कते होती है आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रही है सरकार को बताईए कि बिना कारण की कठिनाई आए उसको दूर करने से कोई नुक्षान नहीं है मैं पक्का मानता हूँ आज सरकारे सम्मेदन सिल है हर सरकार स्थान ये स्वाराज के संस्ता होगी या राज्य सरकार होगी या केंदर सरकार होगी उसको तवज्जु देगे गवर्नेंस में रिफॉर्म्स यह हमें विकिसित भारट एड़ पेंटी फोर्टी सेवन के सपने के लिए हमने उसको जोड लगा करें के आगे बढ़ाना होगा ताकि सामान ने मानवी के जीवन में अवकास ही अवकास पादा हो रुकावटे खत्म ही खत्म होती चली जाए नागरीकों का डिगनीटी ओप सिटीजन नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले डिलिवरी के समझ में कभी किसी को यह कहने के मौबद नाया कि यह तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के गवर्नस में डिलिवरी सिस्टिम को और मजबूदी चाहिए आप देखिए देश में जब हम रिफॉर्म की बात करते हैं आज देश में करीब करीब तीन लाख समस्ताएं काम करिए चाहिए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो काईया है अगर ही हमारे तीन लाख की काईयों को मैं आज आवान करता हूँ कि अगर आप साल में अपने स्तर्पन जिन चीजों की जरुदे सामान ने मानविक लिए दो रिफॉर्म करें जाना नहीं कह रहा हो मेरे साथियों एक पंचा है तो यह राच्य सरकार हो कोई भी भाग हो सिरब एक साल में दो रिफॉर्म अप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब करीव 25-30 लाख रिफॉर्म कर सकते जब 25-30 लाख रिफॉर्म हो जाए तब सामाने मानवी का विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ती रास को नहीं चाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्तर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलाओं के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामाने मानवी की जरूत चोटी चोटी जरूत होती है पंचाईट लिबल पर भी वो मुसीबते जेल रहा है उन मुसीबतों से हम मुक्ति दिलाएं तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम सपनों को पार कर सकते हैं मेरे प्यारी देश वास्यों आदेश आकांग्षाओं से भरा हुआ है हमारे देश का नवजमान नई सिद्ध्यों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर सेक्टर में कारिये को हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करें दूसरा इस बदलती हुए ववस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफरसेक्टर चाहिए उन इंफरसेक्टर पर हम बदलाओ के मजबुती देने के दिज़ा में काम करें और तीसरी बात है नागरीकों की मुलभुत सुविधाओं की विशे में हम प्रात्विक्ता दें उसको बल दें इन तीनों भारत में एक एस्प्रेशनल सुसाइटी का निर्माण किया है और उसके पन्राम सरूप आज समाज खुद एक विश्वास से भड़ा हुआ है हमारे देश वास्चों की आकांख्षा है उनके एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थ के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ ले कि एक लगख ले करके चल रहे है मुझे पीश्वाद है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रति व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए है ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगजान बढ़ा है भारत का एक्सपोर्ट लगातार बढ़ रहा है विदे सी मुदरा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुँचा है ग्लोबल संसानों का भारत के पती भरोशा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशा सही है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामर्थ है लेकिन इस सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्जा में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के शायली है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों मैं जब करोना काल को याद करता हूँ करोना की वेश्विक मह हमारी के बीच सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश आए तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गर्थ तिरंगा फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा बेश तिरंगा है, हर गर तिरंगा है, न कोई जात है, न कोई पात है, न कोई उर्च है, न कोई नीच है, सबी भागती है, यही तो हमारी दिशा की ताकत है जब हम पतीस करों लोगों को गरीबी से बाहर निकालते हैं, तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है, कि हमने गती को बराबर मैंटेन किया है, और सप्नों को साकार करना दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांची जिले, अपने राज के अच्छे जिलों की परदा कर रहें, बराबी कर ले लगे हैं, तो हमें लगता है, कि हमारी दिशा और गती, दोनों सामर्दवान है जब हमारे उन आजी वासिसाथियों को, वो मदद मिलती है, पीम जन्मन के द्वारा, उनको जो जोजना है पहुँची थी, आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुत दोग सुर्दूर इलाकों में छूट पूट छूट पूट परिवार रहते हैं, हमने उनको खोच के निकाला है, उनके लिए चिंता की है, तब लगता है, कि सम्वेदन सिल्टा से जब काम करते हैं, तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेन के लिए पेड मेटनिटी लीव, बारा हफ्ते से बढ़ा करके 26 हफ्ते कर दिते हैं, तब स्रम नारी का सम्वानी करते हैं, नारी के प्रती सम्वेदन सिल्टा भावते निर्णे करते हैं लेकिन उसके गोद में जो बच्चा पला है न, उसको एक उत्तम न जब मेरे दिव्यांग भाई बहन, भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो, या तो सुगम में भारत का अभियान हो, उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी हैं, मेरे पते सम्मान के भाव से देखता है, और परालंपिक में तो हमारे खिलाडी नहीं नहीं ताकत दिखाने लगे हैं, तब लगता है कि यह जो मेरा ममभाव है, हम सबका ममभाव है, उसकी ताकत दजर आती हैं, हमारे ट्रांसजेंडर समाज के पती, हम जीस सम्मेजना के साथ निर्डे बना रहे हैं, हम नएने कानून बना रहे हैं, उनको सम्मान का जीवन देने के लिए हम पैस कर रहें तब बड़लाव के हमारी दिशा सही दिता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत बार्गों से हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सीधा लाफ आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बाद लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे एक सो चालिस करोर देश वाकी आपने जो आशिरवाद दिये हैं उस आशिरवाद में मेरे लिए एकी संदेश हैं जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर छेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईयों पर पहुचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आशिरवाद देने के लिए मैं कोटी कोटी देश वाचियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूँ मैं उनके प्रती नत मस्तफ होता हूँ और मैं उनको विश्वाद दिलाता हूँ कि हमें नई उचाईयों को नए जोस के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है वो संतोश मान करके बैटने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए कुछ और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और ने उचाईयों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं विकास को सम्रुद्ध को सपनों को साकार करने को संकल्पतों ले जीवन खपाने को हम अपना स्वभाव बनाना चाहते हैं देश वाच्यों का स्वभाव बनाना चाहते हैं मेरे पहरे देश वातियों आज नई सिख्षा नीती बहुत एक मात्रों में कई राच्यों ने उसको अच्छा इनिशेटिव लिए हैं और उसके कारण आज एक 21 वी सदी के अनुरूप हमारी सिख्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते हैं और विक्सित भारत के सपने के लिए जिस प्रकार से मालव समूत तयार करना चाहते हैं नई सिख्षा नीती बहुत बड़ी भूमिक आदर है मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे देश के नवजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े मद्यम्बर के परिवार के लाखो करोडों रुपिया बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए भेजने में खर्ट हो जाए हम यहां ऐसी सिख्षा व्यबस्ता का विक्सित करना चाहते हैं कि मेरे देश के नवजवानों को विदेश जाना न पड़े मेरे मद्यम्बर के परिवारों को लाखो करोडों रुपिया खर्ट करना पड़े इतना ही नहीं ऐसे संसान निर्माण हो ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मुह मुढ़े अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवर प्रदित्यात रहा है नालंदा उनिवर्सिटी का अपना निर्माण किया है फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है लेकिन हमें सिख्षा के एक छेत्र में फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जगाना होगा उस नालंदा स्प्रीट को जीना होगा उस नालंदा स्प्रीट को लेकर के बड़े विश्वात के थाथ विश्वगी, ग्यान की परंपराओं को नई चेथना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुका विश्वात हैं कि नई शिक्षानिती ने मात्र भाषा पर बल दिया है मैं राज सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी समसानों से कहूंगा कि भाषा के कारान हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए भाषा अब रुद्ध नहीं होनी चाहिए मात्र भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाषा में पढ़ाई जीवन में मात्रु भाषा का स्थान परिवार में मात्रु भाषा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देश स्वासियों जिस प्रकार से आज बिश्व का बढ़लाओं नजर आ रहा है और तब जाकर के स्कील का महत्म बहुत बढ़ गया है और हम स्कील को और नहीं एक तागत देना चाहते हैं हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रख करके हम स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम एगरिकल्टर सेक्टर में भी केपिसिटी बिल्डिंग करके इसने के लिए स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम तो हमारा सभाई का खेत्र हो उसमें भी एक नए स्किल डेवलप्मेंट की और बल देना चाहते हैं और हम स्कील इडिया प्रोग्रेम को बहुत व्यापक रूप से इस बार लेकर के आए हैं बजेट में भी इसका बहुत बड़ा इस बजेट में इंटर्शिप को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नौजवानों को एक एस्पिरियंस बिले उनकी कैपसीडी बिल्लिंग हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस पकार चाहिए मैं स्किल युवानों को तयार करना चाहता हूं और जिदे कई हुआ और दोस्तों आज विश्व की परितित को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूं कि भारत का स्किल्ड मेंड पावर जो है हमारा स्किल्ड फुल जो नौजवान है वो ग्लोबल जॉब मार्केट में आम पनी तमक बनाएं हम उस सपने को को लेकर के आगे चल रहे हैं साथियों विश्व दिश्टेजी से बदलदा है जीवन के हर शेत्र में साइंस और टेक्नलोजी को महत्वा बढ़ता चलाए जारे बना है हमें साइंस को बहुत बढ़ देना के अवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफ़लता के बा तब हमारे सिख्षा संस्तानों ने ये जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी रिशर्च के लिए सपोर्ट बढ़ा दिया है हमने जादा से जादा चैस स्थापित किये हैं हमने नेशनल रिशर्च फॉंडेशन बना करके हमने ुसको एक काणूनी में परिवेश में ला करके स्थाई रूप सेकी रवस्ता विक्सित की हैं ताकि रिशर्च को लेकरके निरंतर बल मिले और निसरच फॉंडेशन उसकाइं करें मेरे बड़े गर्व की बात है कि बजेट में हमने एक लाग करोड रुपिया रिसर्ट और इनोवेशन के लिए हमने देने का निलने किया है ताकि हमारे देश के नौजवान के पास जो आइडियाज है उस आइडियाज को हम जमीन पर उतार पूएंगे साथियों आज भी हमारे देश में मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे है वैज़ा का हमारे बहुत ज़्यादा तर मद्दमबर के परिवार के उनके लाखों करोड और उर्पे खर्च हो जाते है और तब जाकर के हमने पिछले दस साल में मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाख कर दिया आज मैं करीब करीब 25 थार युआ हर साल विदेश में मेडिकल एजुकेशन के लिए जाते है और ऐसे ऐसे देश में जाना पढ़ रहा है कभी कभी जो मैं सोच सुनता हूँ दहरान हो जाता हूँ और इसलिए हमने ताइक किया है कि अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में पचात्तर हजार नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे जेश वाचिया विट सीध भारत 2047 वो स्वस्थ भारत भी होना चाहिए और जो स्वस्थ भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आज से ध्यान देने के ज़रूर है और इसलिए हमने विक्सित भारत की जो पहली पीड़ी है उनकी तरफ विशे ध्यान दे करके हमने पोशन का एक भ्यान चला है हमने रास्टिये पोशन मिशन चुरू किया है पोशन को हमने प्राफिक्ता दी है मेरे प्यारे देशवाचियों हमारी क्रिशी व्यवस्ता को ट्रांस्फॉर्म करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सद्यों से जिस परम्त्वरता में दबे हुए है जकडे हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए हम मदद भी दे रहे हैं हम उसको ट्रांस्फॉर्म करने के दिशा में लगातार काम करते आए है आज आशान रुन दे रहे हैं किसानों को टेक्नोलोजी की मदद दे रहे हैं दे रहे हैं प्रावधान किया है मेरे प्यारे देश्वासियों अज दुनिया के स्थिती मैं देखता हूँ तोरा विश्व होलिस्टिक हेल्ट केर की तरब मुड़ा है और तब उनको और गेनिक फूड यह उनकी प्रसंपसंद बनी है आज विश्व के लिए और गेनिक फूड का अगर कोई फूड बास्केट बन सकता है तो मेरे देश का किसान बना सकता है मेरा देश बन सकता है और इसलिए हम आने वाले दिनों में उस सपने को लेकर के आगे चलना चाहते हैं ताकि और गेनिक फूड की जो भिश्व की मांग है उस और गेनिक फूड का बास्केट हमारा देश कैसे बने किसानों का जीवन आसान बने गाओ में टॉप ग्लास इंटरेट कनेक्टिविटी मिले किसानों को स्वात्रस्विदा हैं मले किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स्मार्ट स्कूल अवेलेबल हो किसान के बच्चों को रोजगार उपलब्द हो छोटी-छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवाराज जीना बड़ा मुश्किल हो रहा है तब उनके नव जबारों के लिए वो स्कील मिले मोडल पर हमने काम किया है इनोवेशन हो एंप्लॉइमेंट हो एंट्रेप्रिनर्शिप हो हर सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं महिलाएं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रही एसा नहीं महिलाएं नेत्रुत्र दे रही है आज अनेक शेत्रों में आज हमारे रक्षा शेत्रों में देखिए हमारा एर फोर्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दम खम देख रहें देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा तो हमारी माताओ बेहनों बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे है उसके प्रती देश का अक्रोष है जन सामाने का अक्रोष है इस अक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवाज सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षशी कृत्य करने दवालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बनातकार की ये महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती है तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में चाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षशी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कही नजर नहीं आती है कौने में कही पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी ब्यापक चर्चा होता कि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की साहलत यह होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि ये डर पैदा करना बहुत जरूरी है मेरे प्यारे देश स्वासियो हमारे देश में ऐसी एक आदर बन गई थी स्वभाव से हम देश को कम आखना देश के पती गवरों के भाव का अभाव होना ये पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी-कभी तो लेट आए जो कैसे से इंडियन राए शर्म के साथ हम बोल देते देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई किसी जमाने में कहाँ जाता गारे खिलोंने भी बाहर से आते थे वो दिन देखे हमने आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मेरे देश के खिलाओन दुनिया के बाजार में अपनी थमग ले करके पहुंट रहा खिलोंने हमरे एक्सपर्ट होने शुरू हुए तो ये जमाना था हम मोबाइल फॉन इंपोर्ट करते थे आज मोबाइल फॉन मैनिफेकिंग का इको सिस्टिम बना है बहुत बड़ा हब बना है और आज मोबाइल फॉन दुनिया में एक्सपर्ट करने लगे है ये भारत की ताकत है साथियों भविष्ट के साथ सेमी कंड़क्टर जुड़ा हुआ है आदुनिक टेक्नाजियों जुड़ी है ए आई जुड़ा हुआ है हमने सेमी कंड़क्टर मिशन पर काम शुरू किया हर उपकरन में मेड़ी निनिया चीप क्यों न हो क्यों ये सपना मेरे देश का नवीजवान देगा टेले जिया है सारे इस प्रकार के रिसेर्ट काम हंदुस्तान में होते है तो अब प्रोडक्शन भी हंदुस्तान में होगा सेमी कंड़क्टर का काम भी हंदुस्तान में होगा और हम end-to-end solution दुरिया को देने की ताकत रखते हैं और हम उसको का रखते हैं साथ में एक जमाना हमने देखा है तूजी के लिए हम कैसा जंगर्श करते थे आज हर उपकरन में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फायूजी चिस तेजी से पूरे देश में रोल आउट हुआ हिंदुतान के करीब करीब सबी ख्षेत्रों में फायूजी पहुंच गया विश्व में तेज गरती से फायूजी पहुंचाने में हम आगे रहे हैं और देश साथियों में ने कहा हम रुखने वाले नहीं है हम सिख जी पर अभी से मिशन बोड़ में काम कर रहे हैं और विश्व में हम उसमें भी अपनी धमक जमाएंगे यह मैं विश्वा से कहता हूँ मेरे पहरे साथियों डिफेंस सेक्टर हमारी आदब होगे थी डिफेंस बजेट कितना ही क्यों हो लेकिन कभी को सोथता नहीं था अगर डिफेंस बजेट बढ़ा तो जाता कहा है डिफेंस बजेट विदेशों से खरीजी में चला जाता था अब हम चाहते हैं हम आत्मन निर्फर बने और मैं हमारी डिफेंस फोर्सिस का रदेश से धन्यवाद करता हूँ उन्होंने हजारों ऐसी चीज़े लिस्ट कर दी है उन्होंने ताइक किया है कि हम विदेश से नहीं लाएंगे राष्ट के दिए जीना क्या कहते हैं कि हमारे सेना के जमानों ने दिखाया है और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मन निर्फर होते चले जा रहे है आज डिफेंस मेनिफेक्टरिंग में भारत के पहचान बनिए और मैं आज खुछी चे कह सकता हूँ कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज बाहर के लाता था आज दीरे दीरे दुनिया के कई देशों में हम जो डिफेंस के इक्विप्मेंट मेनिफेक्टर कर हम एक्सपोर्ट करने लगे हैं दुनिया में डिफेंस हब मेनिफेक्टिन हब के रुप में हम दीरे दीरे उभर रहे हैं हम मेनिफेक्टिनिंग खेत्र को बढ़वा देना चाहते को गिर्योजगार के लिए सर्वाधिक आवश्यक है आज PLI स्कीम को बहुत बड़ाई सफलता मिली है FDI reforms उसने भी हमें बहुत बड़ी ताकत दी है MSM इच को बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताइ विशित हुई है और उसके कांन हमारा मेनिफेक्टरिंग शक्तर हम दुनिया का इस मेनिफेक्टरिंग हर बने जिस देश के पास इतनी नव्यजवान सकती हो जिस देश के अंदर ये सामरत हो हम manufacturing की दुनिया में भी industry 4.0 में हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते हैं और इसके लिए आवश्चेख skill development उस पर भी हमने बल दिया है और skill development भी हमने नए model टाइक किये है हमने जन भागी दारी को जोड़ा है ताकि तुरंद requirement के नुसार skill development हम कर सके और मुझे भी स्वाथ है देलाल के लिए की प्राचीट से कह रहा हूँ वो दिन दूर नहीं होगा जो भारत industrial manufacturing का हब होगा दुनिया उसकी तरफ देखती होगी आज विश्व की बहुत बड़ी कंपनिया भारत में निवेश करना चाहती है यह चुनाओं के बाद मैंने देखा है मैंने तीसरे कारकाल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग कर रहे हैं वो ज्यादा तब निवेशक लोग है विश्व भरके निवेशक है वो आना चाहते हैं में निवेश करना चाहते हैं एक बहुत बड़ा गोल्डन ओपर्चिनिटी मैं राज्य सरकारों से आग्रा करता हूं कि आप निवेशकों को आकर सित करने के लिए स्पष्ट निती निधारित कीजिए गुड गवर्ननंस का अस्वासन दीजिए लॉइन ओर सिचुएशन के लिए उनको भरोसा दीजिए निवेशकों को लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नवजवानों को स्थानिये रूप से आऊसर मिलेगा रोजगार का हुसन में लेगा नीतियों में परिवर्टन लाना चाहिए तो global requirement का अनुषारार नीतियों को राज्यों ने परिवर्तित करना चाहिए land की आवस्यक्ता है तो राज्यों ने land बेंग बाना नीच चाहिए good government single point पर काम करने के लिए राज्य जितने प्रोयक्ति होंगे, जितने ज़्यादा प्रयास करेंगे, जो निवेशक आ रहे हैं, वो कभी भी वापिस नहीं जाएंगे सिर्फ बारत सरकार से कामियत होता नहीं है, राज्य सरकारों की बहुत बड़ी आवश्यक्ता होती है क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट लगने वाला उस राज्य में लगने वाला है, उसको हर राज्य के साथ रोजमरा का काम पढ़ता है और इसले मैं राज्यों से आगरे करूंगा, कि जब विश्व पूरा भारत की तरब आकर्षित हो रहा है, विश्व पूरा भारत में निवेश करने के लिए प्रतिवत्त हो रहा है, ताब यह हमारा दाइत्व बनता है, कि हमारी पुरानी आदते छोड़ करके, स्पस्ट न प्रतिटी के लिए पहचानी जाए, यह बहुत जरूरी है, अब विश्व के लिए हमें डिजाइन अफ इंड का खेत्र, डिजाइन इन इंडिया इस पर हमने बल देना है, हमें कोशिज करने हैं, अब इंडियन स्टांडर्ड इंडर्न इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनने इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनेंगे, तब हमारी हर चीज को सहत्ता से महर लग जाएगी, और यह हमारे प्रोडक्शन की क्वालिटी पर निर्भर करेगा, हमारी सेवा की क्वालिटी पर निर्भर करेगा, हमारे एप्रोच की क्वालिटी पर निर डे सकते हैं Design in India इस आहवान को ले कर के हमें आगे चलना है Design in India and design for the world इस सपने को ले कर के चलना है मैं देख रहा हूं gaming की दुनिया का बहुत बड़ा market खड़ा हुआ है लेकिन आज भी के में की दुनिया पर प्रभाव कास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग प्रोड़क्त करने वाले लोग विजेशिक कमाई होती है भारत के पास बहुत बड़ी विरासत है हम गेमिंग की दुनिया में बहुत नहीं टैलेंट को लेकर करके आ सकते विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई गेमिंग की और आकर हिस्व कर सकते हैं मैं मैं चाहता हूं कि ऑरत के बच्चे, भारत के नौजवान इस बहुत आईड़ी भारत के एऑ के प्रोफेशनल जा के गेमिंग दुनिया को लीड करें लिए खेलने में नहीं मैं बाप प्रोड़क्ट पूरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पूरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दाग जंगा सकते हैं हम उस दिशा में काम करें मेरे पैरे देश वास्यों आज विश्व के अंदर ग्लोबल वियुआ मेन चेंश हर छेत्र में चिंता और चर्चा का विशय दहता है। भारवत ने इस दिशा मैं पभी कतम उठाए हैं। हम विश्वत पहु recruited करते रहे हैं। ऊद है स्वदों सश है आपने कारियों से प्राथ परिणामों से हमने विश्व को आश्वस्त भी किया है और विश्व को आश्चे लिए चकीज भी किया है हम ही है जिन्होंने सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबन लगाया है हमने रिन्यूबल एनर्जी पर विस्तार किया है हमने renewable energy को एक नहीं ताकत दी है आने वाले कुछ वर्षों में हम late zero future के और आगे बढ़ रहे हैं मुझे आध है Paris Accord मैं जिन डेशों ने अपने लक्ष निर्धारित किये थे आज मैं लाल के लिए की प्राचिर से मेरे देश वाचों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है G20 देश के समूँ जो नहीं कर पाए तो मेरे देश के नागरिकों ने करके दिखाया है मेरे देश वाचों ने करके दिखाया है हिंदुस्तान ने करके दिखाया है Paris Accord के अंदर जो टार्गेट हमने ताई किये थे उन टार्गेट को समय से पहले पूरा करने वाला G20 देशों के समुमें अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस्तान है एक मात्र मेरा भारत है और इसले गर्व होता है सातियों रिन्योबल एनर्जी के टार्गेट हमने पूर गया है हम 2030 तक रिन्योबल एनर्जी को 500 गीगावट तक ले जाने के लिए बक्सद से काम पलपना कर सकते हैं कि कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर्फ 500 गीगावट शब्द सुनते न तो मेरी तरफ ऐसे ऐसे देखत हैं लिगनाच मैं विस्वात से कह रहा हूँ देश्वाथियों को कि इस लक्ष को भी हम पूरा करके रहेंगे और ये मानवजात की सवा करेगा हमारे भ़विश्यक भी सवा करेगा हमारे बच्चों के उज्वल भविश्यकी गारंटी बरेगा हमने 2030 तर्टी तक हमारे रेलिवे को नेट जिरो एमिशन का लक्स लेकर करके हम चलता है साथ को पी-एम सुर्य गर मुप्त बिजली योजना उसको एक नई ताकत देने वाली है और ये बड़लाव का फल मेरे देश के सामाने परिवार को मिलागा विशन करके मेरे मध्यमपर को मिलेगा जब उसका बिजली का मुप्त हो जाएगा इलेक्रिज वेहिकल उसके मांग बढ़ती जा रही है जग पी-एम सुर्य गर योजना से वो बिजली उत्पादन करता है सुर्य से तो उसका वेहिकल का प्रवास का खर्चा भी वो कम कर सकता है साथियों हम ग्रीन हाइडरोजन मिशन लेकर के एक ग्लोबल हब बनना चाहते बहुत तेजी से नीतिया बनाई गई है बहुत तेजी से उसका इंप्लिमेटेशन का काम हो रहा है और भारत ग्रीन हाइडरोजन एक न्यू एनर्जी की दिशा में हम चाना चाहते है और यह सारे जो प्रयाद चल रहे है प्लाइमेट की चिंता तो है ही है ग्लोबल वार्मिक की चिंता है लेकिन इसके अंदर ग्रीन जॉब्स की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में ग्रीन जॉब्स का महत्वा बढ़ता है तो उसको जब से पहले कैप्टेर करने के लिए मेरे देश के नवजवानों का उसर देने के लिए और ग्रीन जॉब्स के लिए एक बहुत बड़ा खेत्र को बढ़ावा दे रहे है मेरे प्यारे देश्वासियों आज हमारे साथ इस तिरंगे जंडे के नीशे वो नवजवान बैठे हैं जिन्होंने अलिम्पीक के दुनिया में भारत का पर्चम लहराया मैं मेरे देश के सबी अथलिट्स को मेरे देश के सबी खिलाडियों को 140 करोर देश वाक्षियों की तरब से बढ़ाई देता हूँ और हम नए सपने नए संकल्प अतंतिक पुर्शात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनकों शुपकामनाय भी देता हूँ आने वाले कुछ दिनों में भारत के एक बहुत बड़ा दस्ता परालेंपिक के लिए परिश जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सबी परालेंपिक खिलाडियों को भी रुदेश से बहुत बहुत सुपकामनाय देता हूँ साथ यो भारत ने G20 को और्गनायज किया हिंदुस्तान के अनेक शहरों में और्गनायज किया दोसे से जादा इवेंट किये पूरे बिश्व में G20 का इतना बड़ा व्याप इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ इस बार हुआ इसने एक बात सित्य कर दी है कि भारत में बड़े से बड़े कामकारिकम और्गनाइज़ करनी की ताकत है भारत को किसी कोई भी हस्पिटालिटी का सामर्द भारत में सबसे जादा है अगर ये सित्य हो चुका है तो साध्यों हिंदुस्तान का सपना है कि 2036 में जो ओलिम्पिक होगा, वो मेरे हिंदुस्तान की धर्ती पर हो, इसके लिए हम तयारी कर रहे हैं, उसके लिए हम आगे बोड़े हैं। सफलता तब मिलती हैं, पीछे वाले को भी साथ आगे ले आए। सामगार लोग हो, इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए बरपूर प्रयास करना है। अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा, बहुत जल्द वो हमारे पास पहुंच जाएंगे, हमारी बराबरी में आजाएंगे, हमारी ताकत बहुत बढ़ जाएगी। और बरी संबेदना के साथ हमें इस काम को करना है। और इसके लिए एक बहुत बड़ा आउसर आ रहा है। मैं मानता हूँ संबेदन सिल्टा की दरस्टी से इससे बड़ा आउसर क्या हो सकता है। हमें पता हैं, 1857 के स्वातांत संग्राम के पहले भी अंग्रेजों के ना को दम करने वाला हमारा देश का एक आदिवासी वक्त था। 20-22 साल की उमर में उसने अंग्रेजों के ना को दम ला दिया था। जिसको आज भगवान बिर्शाम मुंडा के रुप में लोग पूजा करते हैं। भगवान बिर्शाम मुंडा की एक सो पटासवी जैंसी आ रही थे। कि हम सब के लिए प्रेणा का कारण बने। समाज के प्रती छोटा सा छोटा ब्यक्ति भी देश के लिए कैसी जज़वाज रखता है। उससे बड़ी प्रेणा भगवान बिर्शाम मुंडा से रही कौन हो रखता है। आईए। हम बगवान बिर्शाम मुंडा के एक सब प्रतास भी जैंति जब मनाएं। सब्वेदन सिल्का का हमारा व्याप बड़े। समाज के प्रती हमारा ममभाव बने। हम समाज के हर भी व्यक्ति को गरीबों को दलीग को पिष्डों को आधिवाक्षों को हर एक को हम अपने साथ लेकर के चले इस संकल्प को लेकर के चलना है। मेरे प्यारे देशवास्यों, हम संकल्प साथ तो बढ़तो रहे हैं। बहुत आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन ये भी सच है कि कुछ लोग होते हैं जो प्रगति देख नहीं सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जो भारत का भला सोच नहीं सकते हैं। जब तक खुद का भला नहों तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है। ऐसी विक्रुत मानसिक्ता से बरविये लोगों की कमी नहीं होती है। देश को ऐसे लोगों से बचना होगा। बेन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग हैं ऐसे मुठी बन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग जब उनके गोद में विकृती पलती है तब वो बिराश का कारण बन जाती है सरवनास का कारण बन जाती है एनारकी का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी वड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो छुट पुट निराशावदी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश इतना नहीं है उनकी गोगवे विकृति पल रही है यह विकृति विनास के सर्वनास के सपने देख रहे हैं ताने बाने जोड़ने की प्रयासों में लगी हुए देश को इसे समझना होगा लेकिन मैं देश वासों को कहना चाहता हूँ कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमांदारी से राश्ट्र के प्रकी हमारे समरपन से हम सारी परिस्थित्यों के बावज़ुद्धी विकृत मार्श पर जाने वालों के लिए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल्प में कभी भी पीछे नहीं हतेंगे इम्में विश्वाद दिला जाता साथियो चुनोतियां है अंगिनित चुनोतियां है चुनोतियां भीतर भी है चुनोतियां बहर भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे बढ़ेगा तो चनोतियां भी बढ़ने वाली है बहार की चनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका बली पाती अंदाज है लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता हूँ भारत का विकास किसी के लिए संकट लेकर के नहीं आता है हम विश्व में समरुद्ध थे तब अब हमने कभी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है हम बुद्ध का देश है युद्ध हमारी राह नहीं है और इसलिए विश्व चिंतित नहों भारत के आगे बढ़ने से मैं विश्व समुदाय को विश्वाद दिलाता हूँ कि आप भारत के संस्कारों को समझे भार कि आप उन तर्कीवों से न जुड़िये जिसके कारण पूरी मानवजात का कल्यान करने का सामर्थ जिस भूमी में है उस भूमी को ज्यादा मेहनत करने पड़े हैं लेकिन फिर भी मैं देश वाच्यों को कहना चाहता हूं चुनोत्या कितनी ही क्यों नहों चुनोती को चु कि तऱ तबह थ है। नहम भी एंगे नहम थकेंगे नहम रुकेंगे नहम जुकेंगे हूं संगल पहुंखी पूर्ती के लिए 150 करोड ने एकसो कले मैं बेश वाच्यों का भाग्या बदनने के लिए भाग्य सुनी चित करने के लिए राज के सपनों को साकार करने के लिए हम कोई कोर कसन नहीं छोड़ेंगे हर बदनियत वालों को हम हमारी नेक नियत से जीतेंगे ये मैं विश्वाद देता हूँ मेरे पहरे देश वाक्षिव समाई की मनो रचना अबे भी बदलाव तभी कभी बहुत बड़ी चुनोती का कारन बन जाता है हमारा हर देश वासी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है हर स्तर के ब्रस्टाचार ने सामाने मानवी का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वाद तोड़ दिया है उसको अपनी योग्यता चंता का प्रति अन्याय की जो गुस्सा होता है वो राश की प्रग्रते में नुक्षान करता है और इसलिए हमने ब्रस्टाचार के खिलाब एक जंग छेड़ा है मैं जानता हूँ इसकी कीमत मुझे चुकानी पड़ती है मेरी प्रतिष्वाद को चुमा को आनी पड़ती है लेकिन राश्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्वाद नहीं हो सकती है राश के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं दो सकती है आरिसलिये इमानदारी के साथ प्रस्टाचार के खिलाप मेरी लड़ाई चारी रहेगी तीव रगती से जारी रहेगी और प्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर होगी मैं प्रसाचारियों के लिए भैका वाता हूं पादा करना चाहता हूं ताकि देश के सामान नागरी को लूट रेगी जो परमपरा बनी है उस परमपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बड़ी नई चुनोती आई है प्रसाचारियों से निपटना तो है ही लेकिन समाज जीवन में उच्च स्तर पर एक जो परिवर्तन आया है वो सबसे बड़ी चुनोती भी है और एक समाज के लिए सबसे बड़ी चिंता भी है क्या कोई कल्प ना कर सकता है कि मेरे ही देश में इतना महान संभिदान हमारे पास होने के बावजित कुछ ऐसे लोग निकल रहे हैं जो प्रस्टाचार का महिमा मंदन कर रहे है खुले आम प्रस्टाचार का जैजे कार कर रहे है समाज में इस प्रकार के बीज बोने का जो प्यास हो रहा है प्रस्टाचार का जो महिमा मंदन हो रहा है प्रस्टाचारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यात चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चिनोती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विश्य बन गया है प्रस्टाचारियों के प्रती समाज में दूरी बनाये रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारी को उस रास्ते पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मनन होगा तो जो आज ब्रसाचार नहीं करता है उसको भी लगता है कि इतो समाज बे प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते पे जाना में बुरा नहीं हुए मेरे प्यारे देश वाज़ियो बंगला देश में जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि बहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके 140 करोर देश वाज़ों की चिंता कि वहाँ हिंदू वहाँ के अलपसंख्यक उस समुधाय की सुरक्षा सुदिश्चित हो बारद हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश शूख और सांती के मार्क पर चले शांती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है हमारे संसकार है हमाने वाले दिनों में बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुबचिंतन ही रहेगा क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग है मेरे पैरे देश वासियों हमारे सम्विधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के सम्विधान के 75 वर्ष की यात्रा देश को एक बनाना देश को स्रेश्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है वारत के लोकतंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोसित, बंचीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के पततर वर्स हम बनाने जा रहे हैं तब हम देश वासियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूं तब बैसर नागरिकों पर बोज बनाना नहीं चाहता हूं कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के हैं मुलाजिम के भी है कर्तवे राज्य सरकारों की भी है राज्य सरकार के हैं मुलाजिम के हैं कर्तवे हर थानिय स्व आज़ाष्यों की कर्तव दे अगर हम सब मिंद करके अपने कर्तवक्चों का निर्वात sudah एक तो हम अपने आप औरों के अधीकारों की रक्षा करने के लिए निमित बनें जब कर्तव का पालन होता है तब अधिकारों के रख्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है कि मैं चाहता हूं कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतंतर भी मजबूत होगा हमारा सामर्थ और बढ़ेगा और हम एक नई इस शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरी प्यारे देश वास्यों हमारे देश में सुप्रिम कोट ने बार बार इनिफार्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अनेक बार आदेश दिये हैं क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सच्च मुझ में तो एक प्रकार का कम्मिनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब समीदान के 25 वर्ष मना रहे हैं और समीदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कौर्ट भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो समिदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं मानता हूँ इस गंबीर विशेपर देश में चर्का हो व्यापक चर्का हो और तो ही अपने विचारों को लेकर के आए और उन कानूनों को जो कानून दर्ब के अधार पर देश को बाटते है जो उचनीच का कारण बन जाते है ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल सिविल कोड में पटरता साल बिताए है अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा और सब जाकर के देश में धर्मे के आधार पर जो बेदबाव हो रहे है सामान नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति मिलेगी मेरे प्यारे देश वाजियो जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूँ परिवारबाद जातिवाद भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को लोक्त राजिनीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति दलानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माय भारत जिस संगतित का नाम है उसकी चर्टा लिखी है जिस संगतित का नाम है भारतिय गनतंतर एक बिरल परिघतना हे हो तिया लुकाखभा निर्भाशनत प्रधानमंति नरेंद्र मुदिरांगरियाक तितिय बारर बाबे प्रधानमंतिर आखनत बहुआ बोलोई अखमबाखिर आईजे जी होह जुगिता आग बहाले गनतंतर भोतिं मेशिनत अखमबाखिर आईजे नरेंद्र मुदिरांगरियार पोती जी आखिर बाद आग बहाले अखम और बिकाख जात्तार पोती जी धरने निजर हमठन बेक्त कोरीले आजी स्वाधिनता दिबाखत तिरंग पतकार तलत ठियो होई मै अखमबाखिर आईजरु सरोग गोभीर कृतक ज्यापन कोरीशु देखा बाखिर आश्ता आरो विस्षाख खरू गतो कोरी निजर तितियोतु काज्यकालत प्रधानमंती दांगरियार भारत बिस्षर हर्ब श्रेस्टर राष्टर हीचापे गोहितुलार बाबे निस्तारे प्रयाक सलाई से मैं अखम बाखिर होई भारत अर पधानमंती नरेंडर मुधिरांगरियाक त्रितियोतु काज्यकालर पारम्भनित तेखे ते जाते भारतक बिस्षर बुकूत उजलाई तुलीब पारे तारबाबे हुभेशा जनाई सु मा कमाइखा आरो महापुरु स्रीमंत हंकर्देबर पभित्र भुमी ए अखमर परा मुई पुनर एबार पधानमंती नरेंडर मुधिरांगरियाक उस्न अभिननन जनाई सु जी खमयत आजियामी तिरंग पतकार्टल ठिय होई सु मुर मन बांगलादेश थका हिंदु लुखकलर पोती ख्रिस्तियान लुखकलर पोती बुद्ध जोईन लुखकलर पोती मुर मन उरिगोई से मन तु करोबाद करोबाद खेमे की आसे करोबाद करोबाद त्याउन लुकर जियन आरो भविश्यतर पोती उद्मिक नता आमार कथा बतराद प्रकाह पाई से भारत बर्खर विभाजन कुनु लुके विशरा नसिल सधिनता हंग्रामत अइक्क बद्ध भारतर बाबे आरो भारतर सधिनतार बाबे हकलुए हंग्राम कोरिशिल विश्यत भारत यह हमारी प्रतिच्छा कर रहा है बांधाये रुकावटे चुलोतियां उसको प्रास्त करके एक जर्ण संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिवद्ध है और साथ जो मैं साब देख रहा हूँ मेरे विशारों में कोई जिजक नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई परदा नहीं है मैं साब साब देख सकता हूँ कि यह देश एक सो चालीस करोड देश वाच्छों के परिस्थरम से हमारे पुरवजों का खुन हमारी रगों में है अगर वो 40 करोड लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो 140 करोड देशवासी संबुरुद भारत के सपने को साकार कर सकते हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मैंने तीसरे टम में देश तीसरी एकॉनमी तो बनेगा ही लेकिन मैं तीन गुना काम करूंगा तीन गुना गति से काम करूंगा तीन गुना व्यापकता से काम करूंगा ताकि देश के लिए जो सपने हैं वो बहुत निकट में पूरे हो मेरा हर पल देश के लिए है मेरा हर्षन देश के लिए है मेरा कान कान सिर्पर सरफ मा भारती के लिए है और इसलिए 24 by 7 for 2047 इस प्रतिमत्यता के साथ आएए मैं देश वास्यों का हवान करता हूँ हमारे पुर्वजोनों जो सप्नों देखे थे उन सप्नों को हम संकल पमराए अपने सप्नों को जोडे अपने पुर्शार्त को जोडे और 21 सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वर्णिम भारत बना के रहे उसी सदी में हम विक्सित भारत बना के रहे और उन सपनों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वधंतर भारत में 35 साल की यात्रा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोर कसर न छोड़े और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ आपने मुझे जो दाईतु दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ूँगा मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूँगा मैं साहस में कभी कतराता नहीं हूँ मैं चिनोतों से कभी टकराते से डरता नहीं हूँ क्यों? क्योंकि मैं आपके लिए जीता हूँ मैं आपके भविश्य के लिए जीता हूँ मैं आप भारत माता के उजबल भविश्य के लिए जी रहा हूँ और उस सपनों को पूरा करने के लिए आज दास्ट द्वज के चाया में तिरंगे की चाया में दर्शंकप के साथ हम आगे बढ़ें इसे के साथ मेरे साथ बोले भारत माता की बारत माता की बंदे बंदे जात्रों बंदे जात्रों जाहिन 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 माचन यंवन जात्रों जाहिन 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 जाहिन